अपना रियक्शन पर आपका स्वागत है, आज हम इस वीडियो के रियक्ट करने जा रहे हैं, उस वीडियो का टाइटल है, अलोरा के ब्लॉग टू कैलास टेमपल, एंड जैन टेमपल, ठीक है, तो यह एक्स मुसलिम जो है, उनकी वीडियो है यह, और इस वीडियो के लिए क काफी गर्व महसूस होता है, और देखते हैं उस कैलास मंदिर को, ठीक है, अगर आप न्यू है चैनल पर चैनल को सब्स्राइब करते हैं, लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, तो वीडियो को सुरू करते हैं, हेलो गाइस, वेल्कम अगेन, अब हम पहुंचे हैं कैलास टेमप यह है हमारे पासकर जी, काइड हमारे और यह देखिए कैलास टेमपल, कैलास दुनिया का सबसे बड़ा टेमपल माना जाता है, वाल्स लार्जेस मोनोलिथिक टेमपल से, क्या मतलब होता है उसका, वाल्स लार्जेस मोनोलिथिक क्याने की, यह दुनिया का सबसे बड़ा सि हत् haft ng एकि बडर एक्वर्ण में बनावा क्वांद टेंपल आएंग जो कि फी तौप तू-पॉटम है अब बिसिकला कोई कidas करतें है निचे से उफर करते है चले चला आफे अच्छा पीछे से लॉप्तट की जर्पी आने के लिए पहले 600 बोले देना आपने सारा 600 इसको 200 इस टेम्पल का निर्मान करने का स्रेज जाता है वह राष्ट कुट नारेष्ट दन दीदुर की पुर्ष्णा फस्ट उन्हीं की कारेकाले में यह सारा मंदिर बनके तयार हुआ है कि आपने बैक साइट में जितने भी क्योड देखे है वह फ्रंट बैक बनाते हैं यानि कि सामने से कट करते हुए आगे गया है यह बट यह टेम्पल उपर से कट करते निचलाया है जो कि इस मंदिर का जो डिजाइन दिखिये साजी एक चारियट की तरह है यानि की रत की तरह हाँ अजया है अदर में एक सिव लिंग खाली सिंगर बाकी कुछ नहीं है इस मंदर में पूचार चना कुछ होता है नहीं है अलो गाइस अभी मैं जा रहा हूं अजया है अजया है 155 एंजया है या जा है माथजर विंगक़ो ह çıkओा है याज में घर झारिया थास्वान दितुम लाह जो कि यहिला है इस मंदरिकों में एक कैछार से और बातार्शी एक है इस साहख ऐगाल एक जा तरह रह पया है थिया है उटे हुए है। इस मंदिर पर कई बार पेंटिंग के नए लेयर्ज भी सुसज्जित किये गए हैं। पर जब 1682 में औरंगजेब न इसमें आग लगा दी थी तब ये सारी पेंटिंग भी तबाह हो गए। इतना सब होने के बाद भी आज भी ये मंदिर खड़ा है और दुनिया भर के इंजेनियर्ज और साइंटिस्ट को आज भी अस्चर चेकित कर रहा है। इस मंदिर में कही कई अपको सपेत कलर नजर आ रहा देखे जाए जाए तो ये पेलास मौंटेंग जैसा है। तेकिन ये बैसाल राप होने के वज़े से इस मत्तर पर ये चूना और मट्र का कलर ठिकता नहीं है। इसलिए कई-कई लिकर चुका है। अहिलय देव होड़कर ने काशी विशुना से लेकर तो सभी जूतिलिंग मंद्रों को ये उन्हों ने वहां पर से जुन्योधार किया। दिकता है। वहां मंद्र को ये इस मंद्र का निर्माजवी जूतिलिंग मंद्र दिकता है। तो यह दुनिया का सबसे बड़ा temple माना जाता है तो इस मंत्री में आपको यहां पर दिखिए है चोड़ चोड़ काव नजर आरे भी किसे निए इस धिवार की उपर में आ यह सभी रामायन थे रामायन दिखा गया है यहां पर राम के वन वास से लिका तो फाहं सिति अको आने तो यह नहुंने कला कर रहा हुने विश्ट्व पुरा रावार यहां पर रामान के इसे महावर्वार भी बता है और यह सामने हीं इंट्रेस्ट गीट अथे संदर आ रहा है तो नजर आ रहा हैं यहां पर गजी लक्षीमी का टैशियु साथ के टेकट को मिलता है बड़ा टैशियु से दो हाथिये जला भी सकते में पताया गया है इसके बाद में दोर के राइट साइट में दूरगा और लेफ साइट में गणेश इतना बड़ा काम करने के लिए आपके बस मानी पावर पावर और वाइड इन तीनों की सथ जरूत होती है इसलिए कलाकारों ने फस्ट में लक्षमी बताईए मनी के लिए पावर के लिए दूरगा बताएगे है और माइंड के लिए गनेश इतना प्रतिक अपको यहां पर दोर पर नजर आए इस आप राइट साइट से दो पर यहां आगते सामने आते हैं यहां पर दो लक्षी के बैरिकेट आपको शुव जी के दो आउतर बताएगे बड़ेफ और यह दो पिलर आपको यहां पर नजर आ रहे है क्योंकि इसे धोजास्तम पर नाम से देखने को मिलता है एक इंट्रेंस जैसा यह इंट्रेंस जैसा रावन शीव का सबसे बड़ा भक्त होता है और उसे युगों भी उतना होता है कि मैं कुछ भी कर सकता हो तो रावन के क्लास परवत उठाने की कोशिश करा है तो यह फॉर्टी नमर्स में आपको डैचिस रही देखने को मिलता है तो यह दुनिया का सबसे बड़ा टेमपल माना जाता है एक ही फत्तर में मोनोलितिक है इस मंदिर का चीतर जो है 20 के नोट पर आया देखिए सब्सक्राइब का आ चलो यह एक नई चीज जारने को मिली हमें के लाज टेमपल का विजिट के बाद अब हम जा रहे हैं तो गाइस आचुके हैं हम नस्दीक केव नंबर 32 जो की जैनिसम वाला है कि अब देक रहे हैं यहाँ पर ये चैन व की पने हुई है अब हैं अट्रुम के नाम के नामशी जारा जाता है टे एक आइसन नमबर है उसे जिगाणाल के नाम में नाम के शामने हैं जो कि अभी जहनो धरम में दो पंथ होते हैं दिगंबर और स्वेतमबर जो सादू होते हैं वह असर निपेंटे हैं तरह अब जो सबत वह असर पहले हैं जो कि सारी कुफाय जो यह दिगांबर पंथ किये अंदर चलके देखते हैं क्या है कि अधिया कि अधिया कि अधिया कि यह उपर सब जगह पर कार्विंग नज़र आ रही होगी आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूं आप लोगों को कि देखिए डीटेल्स पुरी हमने अल्रेडी हमारे जो गाइड है उन्होंने बता दिया है यह देखिए यह है जेन मुनी वाला और इसमें दिगंबर जो इनका पंथ है उसमें वस्त्र या कपड़े जो है वो नहीं पेहनते हैं इस वज़े से आपको स्टैच्व में दिख रहा होगा क कोई कपड़े नहीं परनाए गए हैं यह कि इसके अंदर में आपको प्रतिमा देखने को बिलती है विटी महावीरु भगवान पार्शलार भगवान और बाहु बली इनकी टैच्वस आपको यहाँ पर देखने को बलती है और खासकर कि यह दोनों के ओ जो है यह इन्ट्र क तो हुआ हम धिसा ऑठीचिंस त्मटन को उस्फेयर ड्रसे बीक में ओनग जर्श्था जोग इदर रहते देंगे जैन मूनी लोग जैन मूनी हाँ पर आते थे मात的फ़े करते थे धर्म पचार करते के लिए पब्लिक कंसे आहते तो आते हम एं сेयं प्रचार करते थे तो यह थे हमारे भासकर साहाब बहुत बहुत शुक्रिया भासकर जी आपका और अगर आप इदर आते हो तो भासकर जी को गाइड बनाएए बासकर जी 700 रुपीज हमसे ले रहे हैं इनकी जो मेहनत है और जो इन्फॉर्मेशन इन्होंने दी है तैंक्यू सो मच यह जो अन ओफिशल गाइड होते हैं इनको अंदर जाना अलाउड नहीं है ना अंदर नहीं जा सकते हैं यह लोकल गाइड से तो इनको अंदर जाना अलाउड नहीं है इस वज़े से यह कोई भी आपने देखा होगा कि को कोई भी केव में यह हमारे साथ नहीं थे इनको हम यहीं से अलवीदा करते हैं तैंक यू सो मच भाशकर जी हमारे दर्शकों को क्या कहेंगे आप आना चाहिए इदर बिलकुल आना चाहिए सजी अपना धरोर है यहां पर हर एक इंसान ने आना चाहिए यह अपने तो सबसे अच्या रहता है व्योंकि भारिषबनेटि शेयु कंसले तरो बाहरय से अजडीक है और क्या आपकंशन है यहां पर बहर से दो लोग diplomat मेलें थे में य front cultiv को थेने सखेशिन संबाजी नगा स्टेशन पर उतरने का वहां से 30 किलोमेटर दूरी पर यह एलोरा गाँ तो गाइस किसी को अगर ट्रेन से आना है तो संबाजी नगा स्टेशन पर उतर हिए और बाहर से सिटी बस आपको मिल जाए कि 50 रुपे में तकरीबन 30 किलोमेटर है बड़ी आसानी से आ आज का एलोरा का मेरा विजिट आज का कम्प्लीट टैंक यू सो मच पर वाचिंग अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करे और जो डिसकेशन और शॉर्ट वीडियो जो भी अप्लोड होती है उसको जादा से जादा लोगों तक पहुंचाए अपना खयाल रखिए अपनों का खयाल रखिए जैहन वन्ने माथरा वीडियो यहां पर कंप्लीट हो गई उभार काफी इंट्रेस्टिंग वीडियो थी ऐलो रखेशन के बलाग्स टू मीस के लफाट आ जाया रो चेंपल जो दिए उनको इहां पर भीजा लेकिन ज्यादा कुछ बिगार नहीं पाया था था विगार, बिगार और क्याव तो उसने सारे जो उनके जो फेस थे और उनका पर सब तोड़ दीए थे ते ठीक है ना फिर भी इन्होंने इतना अथियाचार किया है हिंदु legacy आप उसके बाद भी विक्टिम कार्ड फिले करते हैं हमारे हाथ हमारे उसलिए सोर मचाते हैं, कि हमारे साथ ही हो गया, हमारे साथ ही हो गया, जबकि ये दूसरों के साथ करते हैं, दूसरे बोलते भी नहीं है, और हिंदू दो बिल्कुल नहीं बोलते, तो अपने लिए भी आवाज नहीं उठाते हैं, कोई बाहर का आके आवाज उठाते हैं, बनने के लिए और उपर से इसको कट करते हुए यह बनाया गया था तो किस लेवल की हाई लेवल की हाँ जब दूसरे धर्म जब दूसरे मजहव पैदा हो रहे थे उस वक्त पे तो यह हमारे हाँ पर हाई टेक्नोलोजी थी ठीक है न जो अपने आपको यह बोलते हैं न कि हम यह थे वो थे उस वक्त पे तो यह कैलास मंदिर बनके तयार हो गया था तो आप सोच सकते हैं कि किस लेवल की यहां पर टेक्नोलोजी थी दुनिया तो आपने जरा-जरा से क्यूपर ना कर दे ही हाँ तो बहुत ही आई लेवल की थी तबी तो बाहर की जो अकरामता थी उन उनका भरन पोशन भी नहीं हो सकता था बताते हैं कि 40% चावल भारत से ही जाता है अगर भारत चावल ना भेजे 40% से ज़्यादा अगर भारत चावल ना भेजे तो हालत खराब हो जाए जहां पर चावल नहीं होते हैं तो इसी तरीके से 50% तक समाल यहां से बाहर जाता था तो उनकी नजरे रहते थे कि कैसे करके इस चीज पे काबू पाया जाया और उन्होंने कांटीनिव अक्रमण किये वो बोलते हैं कि हमारे ये थे ये वो थे यहां फिर यहां की चकाचा उन्द को देखके वो सब कुछ भूल जाते थे कैसे भी करके सब करके कैसे भी करके कपजा करना चाहते हैं तो उन्होंने की आप काफी टाइम तक उन्होंने ऐसे ही किया जब यह हिंदुों को दो ही ऑप्शन देते थी कि यह तो मर जाओ या फिर कन्वर्ट हो जाओ यही थी ठीक है तो यही चीजे इनों ने की थी अच्छा फिर इनों ने इसे इसके बारे मताया कितना अच्छा डिजाइन था इसका कैलास ठीक है ना उसको हम स्रक्षित नहीं रख पाए इन्वेडर से आकरांत पाउसे जो चोर लुटेरे थे जो डकैत थे जिसकी गंदी नजरे हमारे देश के उपर थी हम उनसे उसे स्रक्षित नहीं रख पाए इस चीज का हमें दुख है और हम आगे हम कोसिस करेंगे आने वाल आगे हम उसके बाद में भारत के जीडिकी में थोड़ा सांतर आया था कि गिरने लगी थी घरों मैं से सोना को लूट-लूट के लिए जाते थे तो यह जब भी ऐसे कैसी यह नोंने खूब लूटा फिर भी ऐसे कैसी है ठीकि आपने लूट तो लिये लेकिन आपको यूज क करना तुम्हिं आया इ카ी उमात्य आपको ना मेडिटेशन करना आताया आपको किसी चीज का कंशे होती स्पीयोग करते हो करना आताया है बस खाया आया ते सब्सक्राइब दूरों को रहती थी ठीक है और फिर इनों ने जाइन मंदिर के सा पूरा बताया था कि वनको किस तरीके से जाइन मंदिर को बनाय गया था और बड़ा अच्छा लगता है और यह हमारी जो पूर्वा जो की धरो हार है इसको हमें समय बदहन चाहिए और इसके उपर पैसे खर्च करके इसको बकाया रही क्रूंकित प्रौर तरिके से करना झेशने की लेकिन इस के किसी का कोई ध्यान भी नहीं है कि कई पैसे खर्च करता है ना गवर्रमेंटके कोई ध्यान है बस ये कि यो हिंदु आप जो टेक्स का पैसा है न वो इदर उदर लगाए जा रहे हैं हमारे मंदिरों पे हमारे जो पुरानी दरोहर है उसके उपर कोई भी खर्चानी हो रहा है हम खुद से पैसे दे रहे हैं वो पैसा भी हमारा दूसरों के लिए यूज हो रहा है ठीक है तो अभी भी हिंदु सोय हुए हैं इनके उपस तो लाखों केस ठूचाने चाहिए अब तक जिस हिसाब से इनकी हरकते हैं गवर्मेंट भी लिहानी दिती है इस चीज के उपर हर किसी को केस कर देना चाहिए इनके उपर कि हमारे मंदिरों को हमें दो वापस मंदिर तो हमें इसमें तो उसमें खोलेंगे उसने बाद में हमारे जी क्या बोता है यह को वाकाइव में हम ऐसे करेंगे हैं जह हम दूसरों के डेसों में जाते हैं बस 500 साल पुरानी कोई चीज होगी ना हमने तो बहुत पुरानी चीज़े देख ली हैं, यहां पर दो-दो हजार सार पुरानी चीज़े हैं, उनको भी तमजूरे ही दी जाती है, ठीक है, ताज महल को वता दिया, कि ताज महल तो प्रेम की निसानी है, कैलास मंदिर को भी देख लीजिए, राम सेतु को भी देख ल तो वक्त लगता है और अच्छा लगा यह नहीं चानते हैं निको सरमिंद की क customize होती है कि हमारे पास तो कुछ थाई नहीं, हमारे पास तो हम तो ऐसी थे, हमको तो हर किसी ने लूटा, हम तो कायर थे, उनको ये awareness उनके अंदर आने ज़रूरी है, आपको लूटा भले ही सबने था, लेकिन आप कायर नहीं थे, आप, आप knowledgeable थे, आपके पास हर वो चीज थी, इसलिए आपको जो ह हुए हैं, इस वज़े से आक्रमन होते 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 होते, एक टाइम पे आके भी बंदा हार जाता है, तो बहुत आक्रमन हुए हैं, सिर्फ एक अरव ने या यूरोपय कंट्री ने आक्रमनी किये हैं, कहीं पे गुवा पे आक्रमन हुआ है, कोई पोर्तगाली आक्रमन का तो पूरी यूरोपय जो देश थे, अलग-अलग देश, सभी ने भारत पर आक्रमांट किये हैं, ठीक है, और ये सभी ने, तो जाइद सी बात है, जब पूरे उसको घेर लेते हैं, चारो तरफ से, तो एक टाइम प्या की टूट भी जाते हैं, तो ऐसे ही हुआ है हमारे साथ किया था, अखंड भारत तो खरूनी वे, लेकिन फिर भी उन्हों औरे बहुत हद तक एक कर दिया, जिससे कि आज किसी की हिमत नहीं पड़ती, आँक उठा के हमें देख सके, अगर आज हम फिर से ऐसी चोट-चोटे पार्ट्स में होते तो साइद आज यही हो रहा होता, अ इस पे ज़्यादा बात करना ठीक नहीं है, तो देखते हैं, तो में भी आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी, ठीक है, अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो, तो आप इससे को सब्स्राइब कर देजिएगा, लाइक कर देजिएगा, शियर जरू कर देजिएगा, जैसरी रहाँ, और कमेंट में जैसरी रहाँ जरू लिखेगा, जैसरी रहाँ.